Hello dear students, eighth class के जितने भी स्टूडेंट्स हैं या अगर आप टेंथ में हो, एलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, तो जितने भी girls है तो वो ये वीडियो ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले पोस्ट जो है double AAYA Helper post जो है वो आउट किए गए हैं। इसके बारे में भी हम बात करेंगे कि इसमें से आपको करना कैसे है, अप्लाई जो है वो कैसे करना है, इसकी फ़ीस जो है क्या रहेगी, लास्ट डेट क्या है और कैसे आपको फिर पेमेंट मिलेगी, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड है या परमानेंट बेस्ड, इसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक, इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना है। चलो जी, वो नोटिफिकेशन जो है वो मैं आपको दिखा दूँगा। ये एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन जो है, अगर हम देखेंगे यहाँ पर, ये खाली हेल्पर जो स्कूल्स है आपके नज़दीकी स्कूल्स अपने गाँव में, वार्ड्स में, या फिर जो अपने नज़दीकी इलाके में स्कूल पड़ता है, वहाँ पर उन्होंने बता दिया है कि हम एक वार्ड में या एक मोहल्ले में एक ना एक जो है हेल्पर उसमें भर्ती करेंगे। सबसे पहले अगर एजुकेशन की बात करेंगे, इसमें से आपको एजुकेशन जो है कम से कम th पास इसमें होनी चाहिए, कम से कम, जो कि आपके नज़दीकी स्कूल हो। अगर आपका नज़दीकी कोई स्कूल हो जो कि कम से कम आ, मतलब कि कम दूरी पर हो, जहाँ पर आपको गाड़ी में ना जाना पड़े, उतनी दूरी तक हो स्कूल, तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा है उसमें होने के। अगर मैं आपको यहाँ पर बात करूँगा कि आपका जो डेट इसमें रहेगा, उन्होंने बता दिया है कि कम से कम ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी नवंबर, ट्वेंटी फाइव नवंबर तक इसकी डेट है। यहाँ तक आप फॉर्म जमा कर सकते हो। ठीक, अगर मैं बता दूँगा कि फॉर्म आपको जमा कैसे करना है, वो क्या है क्या नहीं है। सबसे पहले आपके पास बीपीएल राशन कार्ड होना चाहिए, यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन कैटेगरी में अगर आप आते हो तो आप फॉर्म भर सकते हो। th पास सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप वो वहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप जो है नज़दीक ही पढ़ते हो, किसी स्कूल के नज़दीक रहते हो, तो आपको चांसेस है उसमें। ठीक, और आपको करना क्या है, देखो अगर मैं बता दूँगा कि क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दिया है कि आठ एट्थ तक आपने पढ़ पढ़ पढ़ाई जो है वो की चुकी होगी। अगर मैं आपको बता दूँगा कि चांसेस ज़्यादा किसको है, सबसे पहले चांसेस उसको है जो विडो है, दूसरा है चांसेस जो डाइवोर्स है, दूसरा है ऑर्फन, और है जो कि बीपीएल राशन कार्ड में जो आते हैं उनके लिए, जो उनकी गरीब जो होते हैं उनके लिए ज़्यादा जो है फ़ायदा है इस भर्ती में। ठीक, अगर उसके बाद हम देखेंगे एज लिमिट के बारे में, जिसकी एज 18 से लेकर 45 तक है, 18 से लेकर 45 तक एज है, वो यहाँ पर फॉर्म भर सकता है। ठीक, अगर बता दूँगा मैं सैलरी की, सैलरी कैसे मिलेगी, क्या नहीं मिलेगी। ये आप देख सकते हो सैलरी आपको फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ मिलेगी पर मंथ। ये आपको तभी मिलेगी जब आप रेगुलर जाओगे अपनी जिस स्कूल में आपको अटेंड किया जाएगा वहाँ पर आपको रेगुलर जाना है, ठीक। यहाँ पर आप देख सकते हो वो कहते हैं अगर किसी स्टूडेंट ने, किसी स्टूडेंट को शिकायत आई उस हेल्पर से तो उसी दिन उस हेल्पर को वहाँ से निकाला जाएगा, ठीक, ये कंडीशन है। और उसके बाद अगर मैं बता दूँगा कि अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई के लिए आपको सबसे पहले जो ये फॉर्म है मैं आपको दिखा दूँगा, ये जो फॉर्म है उसके बाद मैं दिखाऊँगा कि किस गांव में कितने जो है सीट्स क्या अवेलेबल है। देखो ये है लास्ट में आप देख सकते हो ये फॉर्म जो है वो फिलअप करना है। इसके साथ आपको बीपीएल राशन कार्ड जो है साथ रखना है, आधार कार्ड साथ रखना है, डोमिसाइल साथ रखनी है, इनकम सर्टिफिकेट साथ रखनी है, अगर आपकी कैटेगरी है वो साथ रखनी है। और फिर आपको जाना है नज़दीकी स्कूल में। जब आप नज़दीकी स्कूल में जाओगे जब आप नज़दीकी स्कूल में जाओगे उसके बाद आपको वहाँ पर ये जमा करना है। और उसके बाद जब आप जब आपकी सिलेक्शन हो जाएगी तब आपको वहाँ पर बुलाया जाएगा, फ़ोन नंबर आपको वहाँ पर देना पड़ेगा, वहाँ पर नोटिस जो है वो जारी की जाएगी और उसके बाद आपकी सिलेक्शन हो जाएगी, ठीक। और उसके बाद अगर मैं बता दूँगा इसकी जो <clears throat> जो नेम ऑफ स्कूल्स है यहाँ पर, इसमें से हर किसी गांव के स्कूल है जो भी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। जितने भी गांव हैं मुझे लगता है कि सारे गांव इसमें हैं। आप देख सकते हो कि यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो। जितने भी स्टूडेंट्स हैं मुझे लगता है कि फ़ीमेल स्टूडेंट्स को ये इसमें अप्लाई करना चाहिए, बड़ी अपॉर्चुनिटी है इसमें, आपको हर किसी वार्ड में एक दो मेंबर इसमें भर्ती जो है हो जाएंगे, ठीक। इन्फॉर्मेटिव वीडियो था, इसको अगर पसंद आए तो लाइक शेयर भी करना। दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।